वेल्कम बाइक टो माई चैनल मल्टी टेक कि ट्पल फाइव यह देखें फ्रेंज हम थ्री फेस एसी जनेरेटर मंगाया हैं इसको हम आपको अन्बॉक्सिंग करके दिखाते हैं यह देखें पूरा पैक है कहीं से ओपन नहीं है यह देखें इसकी पैकिंब है तो बहुत अच्छी होती है यह हमें एक पड़ा है टू हंडेड़ नाइंटी नाइन का और प्लस इसमें लगा है सिपिंग चार्ज तो हमें 630 के पड़े हैं तो यह देखें यह देखें फ्रेंट्स यह थ्रीफियस है देखें टीन वायर निकले वे इसमें इसका हम वीडियो बनाएंगे आगे तो आपको दिखाएंगे इससे क्या क्या वर्क हम करा सकते हैं इससे बहुत अच्छा प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं और छोटा सा जनरेटर है इसे एमेरिजंसी के लिए हम बहुत से छोटे छोटे प्रोजेक्ट बना सकते हैं कि हम मेकर बाजार से मंगवाएं हैं अगर आप इसको पर्चेश करना चाहते हैं तो इसका लिंक हम डिस्क्रिशन बॉक्स में दे देगें वहां से आप इसको पर्चेश कर लेना और हाँ फ्रेंड्स अगर कोई सामान आल लाइन पर्चेश करते हैं तो उसका वीडियो अनबॉक्सिंग करते समय जरूर बना लें इससे आपके पास प्रूप रहेगा कि इसमें कौन सा सामान निकला है कौन सा ही है कौन गलत है कभी-कभी फ्रोड हो जाता है इसलिए इसका अनबॉक्सिंग वीडियो जरूर बना लेना चाहिए जब भी आप कोई सामान पर्चेश करते हैं अच्छी कंपनिया कहती भी है अगर आप कोई सामान पर्चेश करते हैं तो उसका अनबॉक्सिंग वीडियो जरूर बना लें इससे प्रूप बना रहेगा कि प्रोडक्ट ह अब हम थोड़ा सा इसका डेमो दिखा देते हैं कि कैसे वर्क करता है चलिए लट दीजिए देखे पूरा setup हम लगा लिए हैं अब आपको हम इसका ओल्टेज दिखाते हैं कि आपको हम उङकोई आपको हम लगा आपक अफका ऋब आपकोई हैं कि यह जोगें दिखी ओधी और फूरा उपकोई कर दो हो आपकोई हैं देखें इसके राउंड कम है इसलिए 50 ओल्ट एसी दिखा रहा है और इसके राउंड बढ़ाने पड़ेंगे इसको हम 1500 से 10,000 तक राउंड देंगे तब 220 ओल देगा तरीब 8,000 राउंड पर इसको सेट करेंगे तब 220 ओल्ट आउटपुट निकालेगा इस डिलर के राउंड क हम आए 2500 ही है इसलिए 50 ओल्ट एसी दिखा रहा है इसके लिए हमको थोड़ा जुगार करके इसके राउंड बढ़ाने पड़ेंगे आगे हम वीडियो जब बनाएंगे तब आपको हम दिखाएंगे कि 220 ओल्ट इससे हम कैसे ले सकते हैं इसके राउंड बढ़ाएंगे चलिए अब आपको हम DC पर सेट करके दिखाते हैं देखिए DC पर सेट किये अब देखिए इसमें ओल्टेज निकालेगा कि नहीं देखिए कि जड़ासर में 0-0 तिखा रहा है DC ओल्टेज बिल्कुल नहीं आ रहा है देखिए फ्रेंस आपको हम दिखा दिए DC पर सेट करके जब DC पर सेट करते हैं तो कोई ओल्टेज इसमें सो नहीं होता है यह AC ओल्टेज जनेरेटर है इसलिए AC ओल्टेज निकालता है बहुत अच्छा जनेरेटर है अब हम आगे इसके वीडियो बना करके अच्छ अच्छे आपको देंगे मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं इसी टाइप के वीडियो आपके लिए बनाता रहता हूं जय जवान जय किशान जय विज्ञान बाए बाए